Welcome to my YouTube channel World Literature. Today I will discuss Frankfurt School origin and development. तो frankfurt school है, इसको हम लोग critical theory भी कहते हैं। सो critical theory जो है ये एक फिलोसफिकल और सोशोलॉजिकल मूवमेंट थी और frankfurt school का जो ओरिजिन हुआ था वो 1923 में हुआ था। सबसे पहले जो थे वो फेलिक्स वेल थे frankfurt school में, तो उन्होंने जो है वो मार्क्सिस्ट स्टडी की बेस रखी थी germany के अंदर। तो एक्चुअली जो है न्यू जो मार्क्सिज्म है या फिर critical theory जो है हमारे पास वो मार्क्सिज्म की ही डेवलप डेवलप्ड फॉर्म है। मतलब कि पहले मार्क्सिज्म था, उसके अंदर थोड़ा सा चेंज करके जो है वो critical theory बनाई गई। अगर मार्क्सिज्म हमारे पास है वो ऑब्जेक्टिव है तो critical theory जो है वो हमारे पास सब्जेक्टिव है। अगर मार्क्सिज्म जो है वो इम्यूटेबिलिटी है तो हमारे पास जो critical theory है वो है हमारे पास चेंजेबल है। अगर उसके बाद हम बात करें जो मार्क्सिज्म है वो फाउंडेशनल है तो critical theory एंटी फाउंडेशनल है। अगर मार्क्सिज्म हमारे पास एम्पिरिकल है तो critical theory हमारे पास नॉर्मेटिव है। मार्क्सिज्म हमारे पास वैल्यू फ्री है तो critical theory हमारे पास वैल्यू एडेड है। मार्क्सिज्म हमारे पास एक्सप्लेन फॉर्म में है तो critical theory अंडरस्टैंडिंग फॉर्म में हमारे पास मौजूद है। अगर मार्क्सिज्म हमारे पास रेशनलिस्ट फॉर्म में है तो critical theory हमारे पास रिफ्लेक्टिव फॉर्म में है। ये इसका था डिफरेंस। और अगर हम बात करें कि जब नाजीज यहाँ आए germany के अंदर तो 1933 के अंदर हमारे जो जो ये critical theory के थ्योरिस्ट थे, फिलोसफर्स थे, इनको यहाँ से जाना पड़ा और ये फिर कोलंबिया यूनिवर्सिटी न्यूयॉर्क के अंदर शिफ्ट हो गए। वहाँ इनको जाकर काफ़ी सपोर्ट मिली। तो frankfurt school का बेसिकली पर्पस क्या था, ये सोसाइटी को एज अ होल चेंज करना चाहते थे। इसके की पॉइंट्स देखें आप। इस की पॉइंट्स में लिखा है it's a critique on modernity and capitalist society, the definition of social emancipation as well as the detection detection of the social pathologies of society. तो सोसाइटी के जो एज अ होल प्रॉब्लम्स हैं, सोसाइटी के अंदर जो मॉडर्निज्म ने प्रॉब्लम्स क्रिएट की हैं, सोसाइटी के अंदर जो कैपिटलिज्म ने प्रॉब्लम्स क्रिएट की हैं, उन सब का जो ये सोल्यूशन है जो critical theory के फिलोसफर्स हैं, थ्योरिस्ट हैं, वो देते हैं। इसके इम्पोर्टेंस अगर हम फिगर्स में बात करें कि इम्पोर्टेंस जिन्होंने मेजर वर्क्स दिए हैं अपने, जिन्होंने critical theory पर काम किया है, उनमें मैक्स हॉकहाइमर हैं, थियोडोर अडोर्नो हैं, हर्बर्ट मार्क्यूज हैं, वाल्टर बेंजामिन हैं, एरिक फ्रॉम हैं। ये इसकी फर्स्ट जनरेशन में शामिल है। और भी राइटर्स हैं लेकिन मेजर मैं आपको बता रही हूँ यहाँ पे। और सेकंड जनरेशन में हमारे पास हैबरमास है जो कि 1970 से स्टार्ट होती है सेकंड जनरेशन। तो ये था इसका बैकग्राउंड, frankfurt school कहाँ से ओरिजिन होता है, critical theory कहाँ से आती है, और ये मार्क्सिज्म का की का एक रिस्पॉन्स है, यानी कि ये मार्क्सिज्म की डेवलप्ड फॉर्म है क्रिटिकल जो theory है। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। हम नेक्स्ट लेक्चर्स में अपने सारे राइटर्स को डिस्कस करेंगे critical theory के।
सो सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना ना भूलिएगा। Thanks.